हेलो बच्चों कैसे हैं आप सभी मिसेस अनुरोय आप सभी बच्चों को कॉम्पुटिशन कम्यूटी के यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ जैसे कि कुछ समय पहले ही आपने मेरे द्वारा हिंदी प्रश्ण पत्र के विशलेशन को पूर्णतह आपको उदाहरणों के माध्यम से लिख कर बताया गया जिसमें मैं बार बर यह कहती हुई नजर आ रही हूँ कि मेहनत करने से सफलता जरूर मिलेगी प्री की तैयारी मेंस में फाइदे मंद होती है जहां 48 नमबर तक का प्रश्ण केवल व्याकरण से पूछा गया है और बहुत ही सरल सुन्दर तरीके से बिल्कुल एक एक लिखने के लिए कहा गया है अगर गलती नहीं है जितना पूछा है केवल उतना ही लिखा जा रहा है तो मान के चलिए 48 नमबर आपके हाथ में थे साथ ही जो आपके पत्र लेखन से प्रश्णा आये थे 16 नमबर के अंसिन पैसेज 8 नमबर का संक्षेपन 8 नमबर का और वहीं आपके 8 नमबर के आपको दिये थे अनुवाद लेखन ठीके जो पूरी तरह गणित की तरह आपको स्कोर दे रहा था समाचार पत्र पत्रिकाएं भी बहुत सरल रूप में पूछी गई थी यहां तक की 36 गड़ के रचनाकारों के बारे में भी बहुत सरल तरीके से चीज़ से पूछी गई थी अब बारी आती है प्रथम प्रश्ण पत्र भाग तीन जो है आपकी 36 गड़ी इस व्याकरण खंड से जो चीज़े पूछी गई है वह भी पिछले वर्ष के प्रश्ण पत्र से बहुत सरल है माने की खुशी की बात यह है कि जो दो तीन वर्षों से जो लैंग्वेश पेपर जो बहुत तरीके से पूछा जाता था इस वर्ष दो तीन वर्षों से बहु आपको बहुत हवा लगता है ना चतिसगरी लैंग्वेश पर ध्यान रखेगा यह भी सबसे ज्यादा स्कोरिंग होता है ठीक है याने कि यहने हमेशा यह कहा है कि प्री में पढ़िये क्योंकि देड़ सो नंबर में पचास और पचीस करके 75 नंबर का प्रश्ण केवल व्य करना होता है यहां पर चीजें लिखनी होती है बागे घबराने की जरूरत नहीं है ठीक है दूसरी बात हर साल के प्रश्ण पत्र की तरह इस साल भी 10 नंबर का तो केवल 37 गड़ी और हिंदी समानार्थी दिया है बाकि आपके व्याकरन खंड से चीजे जो है वो पूछी ग आएगा आप मुझसे दावा के साथ में कह सकती हूं कि अगर आपने मेरी दोनों लैंग्विज के क्लास अटेंड करी है चाहे ऑफ लैंग क्लास में हो यूटूब में हो लेक्चर वीडियो के माध्यम से हो एनी हाव किसी भी तरह से अगर आप मुझसे जूड़े रहे हैं मान के चलिए कि मेरे मार्ग दर्शन से आपको फाइदा ही होगा क्योंकि जितने डीटेल में जितनी गहराई में मैं चीजों को बताती हूं कि किसी भी प्रकार का प्रशन पूछा जाए आपको कोई कमी महा पर महसूस ना हो इसका प्रमान आपने हिंदी प्रशन पत्र में देखे ही लिया है, अब देखते हैं कि 36 गड़ी में क्या आपके लिए फाइदेमन साबित हुआ, तो सबसे पहला प्रशन कहता है, नीम ने लिखे प्रशनों के उत्तर लिखिये, और मैं कहता है, हिंदी शब्दों की अभिव्यक्तियों को 36 गड़ी सामानार्थी लिखे, अब ये पांच नंबर का है बिटा, और कितने दिये हैं, पांच, मतलब सोचने वाली बात है, कि दस देता तो घबराते, डरते, लेकिन यहां पर कितना दिया है बिटा, किवल पांच दिया है, तो इच कोशन है, वन मार्क्स, यानि कि गड़ीत की तरह आपको एक-एक नंबर जो है वो दिया जा रहा है, दुसरी बार, यह ध्यान रखेंगे, कि जब भी हमारे द्वारा हिंदी और छत्तिस गड़ी समानार्थी लिखा जाएगा, तो बराबर यह खयाल रखना है, कि छत्तिस गड़ शासन के द्वारा, विजहा कारिकरम के मद्दे नजर, जो शब्द शासन मानने करता है, हम केवल उसे ही वहाँ पर उत्तर के तौर पर लेकर चलेंगे, ठीक है, सबसे पहले कहा है मेधक, अब इस मेधकों को चत्तिस गड़ी में बहुत सारे नामते हैं, अब आप यहाँ पर जैसे कि भिंदोर कहते हैं, तो मेधक को भिंदोर कहा तो जाता है, पर पर पर्टिकु अब इसके दो तिना, बेंगचा, बेंगवा, भेक भी कहते हैं, ठीक है, तो मेचका भी कहते हैं, तो मैक्जिमाम चत्तिस गड़ी में मेधक को बेंगचा कहते हैं, मेचका कहते हैं, ठीक है, उसे पर कार बेंगवा भी कहा जाता है, ठीक है, तो उनमें से किसी एक को आपको कहलाता है पतनी के बड़ा भाई को हम डेड़ सारा बोलते हैं डेड़ सारा कहते हैं या हम इसे बड़ सारा कहते हैं है ना डेड़ सारा या कहा जाता है बड़ सारा किसको पतनी के बड़े भाई को तो यहां पर हमारे लिए क्या हो गए आपके पतनी का बड़ा भाई डेड़ सारा या बड़ सारा कहलाता है साल को क्या कहते ही साल को कहते हैं दूसाला ठीक है ना आपने एक होगा ना राजा जी के बाग में दूसाला ओड़े खड़ी थी वाला आपने पहली बच्पन में पढ़ा होगा ना ठीक है तो शाल को कहते हैं दुसाला, अब देखे साल कह रहा है, अब अगर ये ओडने वाला शाल है, तो हम साल कहेंगे, लेकिन अगर ये वर्ष कह रहा है, तब हम साल को बच्छर के नाम से पुकारते हैं, तो ध्यान रखना न बिटा, दो रूपिया अहां पर अगर ये अर्थ लेता है शाल, जो हम पश्मीना शाल जो ओड़ते हैं ठंड के समय में, अगर वो अर्थ ले रहा है, तो दुशाला लिखेंगे, लेकिन अगर वो इयर को लेकर चल रहा है, तो हम बच्छर लिखेंगे हैं ना, एक साल, ओ साल बोलते हैं ना, तो वर्ष जो होता है, उसको हम साल को बच्छर कहते हैं, ध्यान रखेगा, तो वतसर जो होता है, जब को वार्षिक होता है, उसे बच्छर कहते हैं, और साल कह रहा है, तो हम हिंदी में बोलते हैं पौर साल, पर्यार साल, तो यहां पर मुझ ञेंचला तीसरा वर्ष हो तब परियार कहते. यहां पर दो अर्थ मुझे समझ में आ रहे हैं. यह साल कह रहा है. मिआ उळते हैं तो दूसाला कहते हैं उसको, वह भी लिखा जा सकता है. या तो अगर साल कह रहे हैं, जिसका अर्थ हम वर्ष लेकर चल रहे हैं तो बच्छर कह सकते, ठीके अब आूरत कह रहा है न तो छत्यस गढ़ी में आूरत को क्या कहते हैं आूरत कहते हैं ठीके इसके अलावा देखा जाएं तो नारी है, बाई है, तीरिया है है ना तो इस तरी को हम तीरिया कहते हैं तो 36 गड़ी में आउरत भी कहते हैं और साथ ही उसे तीरिया भी कहा रहते हैं तो इस तरी को तीरिया या आउरत के नाम से भी पुकारा जाता है इस तरह मेधक के लिए आप बेंगचा, बेंगवा, मेचका के नाम से लिख सकते हैं ठी इसके अलावा तीरिया के नाम से पुकारा जाता है, अब इसका second part क्या कहता है, इसका second part कहता है, 36 गज शब्द अभिवेक्तियों के लिए, हिंदी समानार्थी लिखना है, अब हिंदी में चोचकारी कह रहा है, चोचकारी कह रहा है, तो हिंदी में हम उसे क्या कहेंगे, नुकीला कहेंगे, है न, चोचकारी कह रहा है, तो नुकीला, बर्दी क्या है, जानवरों का समो, ठीक है, ये हमारे लिए आपका हो गया, ठीक है, डंडा पचरंडा, ये एक फूल है, जो चिरया होती न, चिरया का प्षूल है ना तो डंडा पचरंडा जो है वो चिराया का फूल है हाइब्रीड वाला अब देखिए जब आपके वर्षाकाल में जब आपके जंगलों में अगर आप जाते हैं या आपने खेट की किनारे डालते हैं तो आपको चिराया का फूल नज़राता है जो गुलाबी जंग का छोटा छोटा होता है उसी का एक ब्रीड होता हो जो इतने बड़े-बड़े रूप में होता है तो वाइट कलर का ठीक है अपकर कथे कलर का है ना हलके लाल कलर का गुलाबी कलर का बड़ा रूप होता है चिरया का उसे दंडा पचरंडा कहा जाता है अब आता है कोलक तो कोलकी का मतलब क्या होता है आपका जो सकरा होता है कोलकी मतलब कि आपका जो सकरा एरिया होता है ना कोलकी मतलब हमारे के सकरा जगह है ना तो जो हमारे सकरा जगह होता है उसे हम कहते हैं सकरी जगह है ना उसे कोलकी कहा जाता है ना सकरी जगह को कोलकी कहते हैं दर्चुर् अधरचुर्रा किसको कहते हैं? अधरपका को कहा जाता है. और इस तरह अगर देखा जाता है, तो जो सकरी जगह है, उसे हम कोलकी कहते हैं, जो हमारे लिए दम बहुत ही सकरा जगह होता है, ठीक है? तो चोजकारी, नुकीला है, बरदी, जानवरों का समों है, डेंडा, पचर जो चिरया का फूल है, कोल की सकरी जगा को कहता है, दर्चुर्रा अठपका को कहा जाता है, ठीक है, अब आते हैं, 36 गर राज्य हिंदी ग्रंथ अकादमी द्वारा प्रकाशित, वरिखत 36 गर ही शद्दकोश, और दिलासा कला मंच के द्वारा प्रकाशित, 36 गर ही हिंदी संपादक और संकलन करता का नाम लिखना है, याने कि यहाँ पर दो प्रश्न एक जगा लिखा गया है, कि 36 गर राज्य हिंदी ग्रंथ अकादमी के द्वारा लिखा गया एक किताब जिसका नाम है वरिखत 36 गर ही शद्दकोश, किसने लिखा, वहीं दूसरा प्रकाश अकादमी के द्वारा जो वरिखत 36 गर ही शद्दकोश है, वरिखत 36 गर ही शद्दकोश, यह किसके द्वारा लिखा है, चंद्रकुर्मार चंद्राकर, किसके द्वारा लिखा गया है, चंद्रकुमार चंद्राकर के द्वारा, ठीक है, और बिलासा कलामंच, बिलासा कलामं इसमें जो प्रकाशित किताब है च्छतिस गड़ी हिंदिय शब्द कोश ये है हमारे लिए आपके कौन डॉक्टर गीतेश अम रोहित और ये दोनों क्या है तो ध्या समझेगा च्छतिस गड़ राजभाशा आयोग के द्वारा दो प्रकार के कारिक्रम चलाए जाते हैं एक च्छतिस गड़ साहित के किताबों के संक्रहन की योजना है माई कोठी योजना तो जो च्छतिस गड़ी विजहा कारिक्रम के अंतरगत बड़े बुजुर्गों के साथ बैठ कर चौपाल में या कहीं भी संगोष्ठी या वार्तालाब की जाती है आवाज को किया जाता है उसके बाद में उनको पिना सुना जाता है और ऐसे शब्द जो प्रचलन से बाहर हो रहे थे उनका फिर से कलेक्शन किया जाता है तो राज भाशा आयो क्या करती है उसके लिए शब्द कोश का निर्मान करती है यह शब्द कोश जो हिंदी से 36 गड़ी 36 गड़ी से हिंदी और एक होता है आपका हिंदी अंग्रेजी और उसके बाद 36 गड़ी और इसी सिच्वेशन में 36 गड़ी भाशा पर कार्य करने वाले भाशा वीदों में से बहुत से भाशा वीदों ने अलग-अलग प्रकार के कार्य और योजनाओं को अंजाम दिया है जि किसी ने बोली परंपराँ पर किसी ने रिती रिवाश पर किसी ने लोक गीत और कथा पर तो किसी ने व्याकरण के पक्ष्णों को लेकर अपने साहितिक रशनाओं को अंजाम दिया तो इसी परिवेश में हम क्या लिख सकते हैं चंद्र कुमार चंद्राकर जी है बिलासा कलमंच द्वारा प्रकाशित चंद्र गीतेश अमरोहित जी है और यह आपके पूरे दो नमबर आपको मिलते हैं अब दिया है चंद्र गढ़ी भाशा का उद्विकास के रशनाकार का नाम लिखिये तो यह हमारे लिए आपका वन यह हो गया टू और आपका नमबर थ्री तो चंद्र गढ़ी भाशा का उद्विकास किसके द्वारा लिखा गया है नरेंद्र देव वर्मा और यह क्या था आपको मैंने क्लास में बताया था कि 1969 में 1969 में इनके द्वारा एक किताब लिखी गई चतिसगरी भाषा का उधिविकास जो 1961 में किये गए जनगरणा को ध्यान में रखते हुए इन्हों ने चतिसगरी भाषा के उधिविकास में चतिसगर का पांच मुखी वर्गी करण किया था जिसमें जाती को बाहि भाषा के प्रभाव को और राज़ी के इस्थान को नाम देते हुए पांच वर्गी करण किये थे और चतिसगरी भाषा के उधिविकास में केंद्री चतिसगरी उत्ती बुड़ती रक्सहु भंडार की तड़ पांच वर्गी मुझे को वर्गी करिद किया था तो 36 गड़ी भाषा का ओधिविकास हमारे 36 गड़ी के राजगी तर चाहिता नरेंद्र देव वर्मा के द्वारा 1969 में किया गया था क्लियर हो गया हमाते हैं अगले कोशन की और इनीं में लिखे 26 गड़ी सब्दों का इस्त्री रिंग और प्र पुर निकल lindo zar अप आपको अइडेंटिफाई करना है जिति पूर्णिंग में है तो सौहाविछ है, इस्त्रेलिंग हैं में लिखेंगे, तो फिरंता है तो हम क्या लिखेंगे, फिरंतीन, ठीके ना, और यहां पर हमारे लिए हो जाएगी वो, इस्त्रेलिंग, clear, दूसरा दिया है, कोड़नीन, अब यहां पर कोड़नीन दिया है, अब आपको समझ में आ रहा है, कि ये इस्त्रे लिंग में है, तो स्वभाविक है, इसे हमको पूरलिंग में लिखना होगा, तो कोडिया हमारे लिए आपका पूरलिंग शब्द है, तो जिस शब्द में हम देखते हैं, क्या आपको ध्यान रखना होगा, जिस शब्द का अंत ई और ईया से होता है उसमें नीन प्रत्य जोड़ देते हैं तो ओडिया से ओड़ नीन है ना कोचिया से कोच नीन कहते हैं इसी प्रकार अगर पटवारी हो तो पटवर नीन कहते हैं गौटिया हो तो गौट नीन कहते हैं नाती हो तो नतनीन कहते हैं हाथ तो हतनीन कहते हैं, तो कोड़िया से बना हमारे लिए कोड़नीन, क्लियर हो गया, अगले कोशन के और, 36 गड़ी भाशा में कितने वचन प्रयोग किये जाते हैं, दो नंबर का, एक वचन, दो वचन, या तीन वचन, 36 गड़ी भाशा में अगर देखा जाए, तो संस्कृत में, जब मैंने आपको क्लास में बताया था, जब हिंदी भाशा का विकास करम बताया था, बहुत डीटेल में बताया था, कि वैदिक और लौकिक संस्कृत के समय तक हमारे पस तीन प्रकार का वचन, एक वचन, द्वी वचन, बहु वचन, तीन प्रकार का लिंग, इस्त्री लिंग, पूरू लिंग और नपुनसक लिंग थे, और तीन प्रकार के वाच्चे थे, करत्री वाच्चे, कर्म वाच्च जब मध्यकाल का समय आया तो थोड़े से भोली भाशा में परिवर्तन होने लगा और इस तरह आते आते हमने देखा कि जो तीन प्रकार के वचन थे वो दो वचन में प्रयुक्त होने लगे थे और 36 गड़ी भाशा भी हिंदी भाशा की तरह दो प्रकार के वचन का प्रयुक् 36 गड़ी भाशा में दो वचन है, एक संख्या का बोध कराता है, तो एक वचन हुआ और एक से अगर जादा हो जाता है, तब उसे बहु वचन कहा जाता है, प्लियर हो गया, अब इसका question number two क्या कहता है, संगी शब्द में कौन सा link प्रयूक्त किया गया है, ठीक है, अब 36 गड ही भाशा, एक ऐसी भाशा है, जो संस्कृत की तरह तीन प्रकार के लिंग का प्रयोग करती है, ठीक है, यहाँ वचन तो दो है, पुरुष भी तीन है, और लिंग भी यहाँ तीन प्रकार का पाया जाता है, हालां की हिंदी में हमारे पास दो प्रकार के वचन है, दो प्रक प्रत्या शब्द है, जो हम अध्यापक से अध्यापक से अध्यापीका, प्राचारि से प्राचारिया, प्यंतम से प्रयतमा बनाते हुए, लेकिन अगर हम प्रधान मंत्री, अगर हम कहते हैं सचीव, राजय पाल, मुख्य मंत्री कहते हैं, तो हिंदी भाषा में उसके लिए हम महिला मुख्य मंत्री, महिला राजय पाल, महिला प्रधान मंत्री का प्रयोग करते हैं, वैसे ही 36 गड़ी भाषा के अंतरगत, अगर हम तो कुछ शब्द ऐसे हैं ध्यान रखेगा हिंदी में यदि हम मित्र कहते हैं तो पूर्लिंग शब्द है सखी कहते हैं तो इस तरी लिंग शब्द की शिर्णी में आता है और इस तरह चट्टिस गड़ी भाशा में भी वोग नाम जो पूरुष और इस तरी दोनों के लिए ह उसे उभैलिंग कहा जाता है तो संगी इसका मतलब होता है मित्र याने किया पर संगी शब्द में हमारे लिए कौन सा लिंग है उभैलिंग है संगी शब्द में उभैलिंग है तो अगर वह संगवारी कहता है संगी कहता है साथी कहता है हितवा और हितवारी कहता है इसी प् मित्रता संबंध रिष्टे में हैं, अगर गंगा जल, उसी प्रकार अगर कहते हैं, आपके भोजली कहते हैं, महापरसाद कहते हैं, अब मितान को मितानीन हो जाता है, महापरसाद को महापरसादीन हो जाता है, लेकिन भोजली, गंगा जल, इसी प्रकार अगर हम देखते हैं, और संगी का मतलब फ्रेंड होता है, यो लड़का लड़की दोनों होते है, इसलिए common gender है, ठीक है? अब आते हैं अगले प्रिश्न की ओर, नीम ले लेखिए चटिस गड़ी शब्द में कौन सा समास प्रयोगी थे, अब देखे बटा, समास विग्रह नहीं कहा है, आज तक कभ तोते का पंख कैसा होता है, हरा होता है, तो सुवा पांख अगर कहता है, है ना, सुवा पांख कहता है, तोते के समान हरा कहता है, तब यह हमारे लिए सुवा पांख हरियर कहता है, तो हमारे लिए हो जाता है कर्मधारे समास, ठीक है ना, अब सुवे का पंख है, है ना, ज तोते का पंक कह रहे हैं, तब यह हमारे लिए क्या हो जाएगा, ऐसी सेच्वेशन ने, यह हमारे लिए संबंध तक पूरश हो जाएगा, मैं एक ही चीज के दो हिस्से बतारी विटा, ठीके ना, देखिए, अगर वो एक्जामपल कहता, जैसे कि सुवा पांख हरियर, सुवा रहा है, सुवा पांख, अब सुवा पांख कह रहा है, सुवा पांख है ना, यानि कि सुवा यानि कि तोते का पंक हो गया, अब तोता का पंक कह रहा है, तब हमारे लिए 36 गड़ी में भी यह संबंध तक पूरश हो जाएगा, है ना, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं आपके डेट आपको कह सकते हैं संबंध तदपूरुष या शष्ठी तदपूरुष या केवल तदपूरुष समास कहेंगे तो दोनों सेच्वेशन में अगर देखा जाए तो सुवा पांख यानिके तोटे का पंख कह रहे हैं तदपूरुष समास होगा असुवा पांख हरियर से अगर वो आंसर ले रहा है तो कर्मधारे समास होगा अब विग्रह में ही बोला है ना केवल नाम लिखने बोला है दूसरा 36 गड़ी के दो बहु वचन आत्मक प्रत्य के नाम लिखे तो मैंने आपको बताया था कि बहु वचन में जब परिवर्तन करना होता है जब एक वचन के शद्द को बहु वचन प्रयोग करना होता है तो हिंदी में फैसिलिटीज क्या होती है कि जब हम उसका वचन परिवर्तन करते हैं तो कभी-कभी कि साउंडिंग इफेक्ट को देख कर भी हम वरण अक्षरों को बदल देते हैं जहां किसी में कारक रचना जोडने पढ़ती है और कहीं कारक रचना जोडन Prix नहीं पढ़ती तो लड़की से लड़कियां पुस्तक से पुस्तकी नदी से नदियां इसी प्रकार वस्तू से व सुप सारा बहुत सारा चाटिस गड़ी में डेरकन, खूब कन, गंजकन, अबढ कन का प्रयोग होता है लिकिन कुछ ऐसे शब्ड हैं जिसके हम हिंदी में लोग और जन लगाती हैं हो। तैसे तूमन, एमन, ओमन, लईका मन बन जाता है, कभी-कभी हम यहाँ मनन का प्रयोग करते हैं, लईका मनन, मजदूर मनन, बहुरिया मनन, इसके अलावा हम जन का प्रयोग करते हैं, दू जन, दस जन, अबड़ जन, तो मन, मनन, जन का प्रयोग करते हैं, और बहुत प्रत्य के लिए हम कभी कभी चा कभी प्रयोग करते हैं लईकेच लईका बग आपका छेरी चेरी इसका भी इस्तिमार होते हैं कि दो लिखने के लिए बुला है तो आप चाहिए तो आप मन का और जन का प्रयोग लिख सकते हैं तो किसी भी दो ब्रहुवचन प्रयोग करने वाले प्र किया जाता है, ठस्ट अ मैं हर एक चीजKA को बताती हुं, नहीं जानती हुं कि प्रेशन किसी भी प्रकार से कहीं से भी पूछा जा सकता है, इसलों इसलिए मैं सारे चीज़ ग्ला कले इंप बताती हूं, यहाँ पर क्या बोला है? 36 गढ़ी के दो, बहु बचन प्रयोग करने वाले प्रत्य का नाम लिखना है तो जितने भी lots of variety की चीज़े मैंने बताई उसमें से किसी दो को mention करना है मन और जहन लिख देंगे, तो भी नंबर मिलेगा बहुत सारा लिखने की जरूरत नहीं है ठीक है, अब आते हैं अगले कोशन की ओर मीम लिखे तशनों के उत्तर लिखे अब यहाँ पर दिया है translation work 36 गढ़ी भाशा में अनुवाद कीजिए तलाब में इसनान करने का अलग ही आनन्द है अब 36 गढ़ी में तलाब को कहते हैं तरिया इसनान को कहते हैं असनान ठीक है ना, करने का अलग ही आनन्द है तो क्या कह सकते हैं तरिया मा असनान करे के अलग ही आनन्द है या कह सकते हैं तरिया मा नहाए के अलग ही आनन्द है इसका प्रेव जो है वो आपके दोरा अनुवाद में किया जा सकता है ठीक है ना, उसी प्रकार हम कह सकते हैं, ओमन लिखत रहिन, है ना, अब ओमन लिखत रहिन में काल और वचन की पहचान करना है, ओमन याने वे लोग है ना, ओमन का मतलब है, वे लोग लिखत रहिन, लिख रहे थे, वे लोग लिख रहे थे, सबसे पहली बात क्या है ये हमारे लिए भूतकाल का उदाहरण है, अब वो कंतिनुशन है, तो क्या बन जाएगा, अपुर्णभूतकाल, किस वचन में हैं, लिख रहे थे, याने कि हमारे लिए ये बहु वचन में है, ये रोगया, पहचानने की बात हो जाती है, कि ओमन लिखत रहीं, वे लोग लिख रहे थे अपुर्ण भूत काल बहू अचन में लिखा गया है और छथिस गड़ी मेंने माद क्या होगे तरिया मा नहाए के अलग ही मजा है या तरिया मा असनांद के अलग ही आनन्द है किसी भी रूप में उसका प्रेव जो है इसका प्रेव जह है वो क्लिक सकते हैं ठीके ना अब आते हैं अगले कोशन की ओर आशे लिखना है आज के बासी काल के भाद अपन घर मकाई के लाज मतलब क्या कह रहा है इसका आशे है अपने घर में किसी प्रकार की शर्मन नहीं होनी चाहिए चाहिए वो आज का खाना हो या कल का भोजन हो तो क्या कह रहा है आज के बासी हो चाहिए कल के भाद हो अपन घर मकाई के लाज याने कि हमें अपने घर में किसी प्रकार के शर्म नहीं करने चाहिए चाहिए वो आज का भोजन हो या कल का भोजन हो ठीके ना व्याक्रणिक दृष्टी से सेती शब्द का प्रयोग किस रूप में होता है वाक्य में प्रयोग कीजिए अब देखिए जब मैं कारक रशना बताती हूँ ना कारक रशना में आपका दिमाग सिर्फ कहता है कि मुझे करता से लेकर आपके संबोधन तक की कारक रशन को समझनी है इसके बाद मैं एक और टापिक लेकर चलती हूँ इसमें कि बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जो 36 गड़ी में प्रयोग किये जाते हैं अलग-अलग रूप में इस्तिमाल किया जाता है अब इस आधार पर अगर हम कहते हैं आपका कारण तो सेती का मतलब होता है अर सेती में ए बूताला नहीं कराओ कहता है तो यह हमारे लिए इसी कारण में है कार नहीं करता कहते हैं तो हमारे लिए करण तत्द पुरुष हो जाता है यह करण कारक रचना हो जाती है ठीक है ना एकरे सेती में ए बूताला नहीं कराओ लेका सेती में बहुत कर बूता करत हो कहता है, है ना, तोड सेती में ये काम लग करत हो कहता है, ऐसे situation में तोड सेती ये बूता लग करत हो, लेका के सेती बूता लग करत हो कहता है, तब हमारे लिए हमारा संप्रदान कारक हो जाएगा, देखे बठा, अलग-अलग sentence में, अलग-अलग तो सेती का प्रयोग जो है हम करण कारक के तोर पर अधिकांश्टा करते हैं, जैसे कि एक रे सेती मैं तोला मना करे रहे हूं, आज तोर लईका के सेती भूता कर रथास कहता तो संप्रदान कारक हो जाएगा, ठीक है ना, तोर सेती मैं ये काम लगा रथा हो कहता तो संप्रद कारक में, संप्रदान कारक में और आवशक्ता के अनुसार संबंध कारक में प्रयोग किया जाता है, clear हो गया तो example कैसे लिखेंगे जैसे, लईका के सेती में बूता करत हो, मतलब बच्चे के लिए मैं काम कर रहा हूँ तो और सेती में काम करत हो मतलब संबंध हो गया, एकरे कारण में इहां नहीं आओं कहता है तो करण कारक हो जाता है तो आवशक्ता के अनुसार सेती का प्रयोग हम अधिकाश्ता करण कारक में, संप्रदान कारक में और जरूरत पढ़ने पर संबंध कारक में इस्तिमाल करते हैं अगला है आपकी पहली ये भी आपके कोको के नोट्स में मीलेगा साथ ही मेरे हर लेक्चर वीडियो में आपको कहीं न कहीं सुनने को जरूर मीलेगा, तो मैं फिर से कह रही हूँ, कि जिस बच्चे ने किसी भी तरीके से, अगर मेरे लेक्चर को अटेंड किया हुआ है तो इस बार का प्रश्ण पत्र उसको बहुत नंबर देने में मददगार साबित होगा मैं दावा करती हूँ, कि मैं कभी भी कोई भी चीजी स्किप नहीं करती बिटा चाहे मेरी लाइफ लाइफ लासेश हो duration अगर एक घंटे के लेक्चर का होगा भी, तो मैं देर से दो घंटे तक पढ़ाती हूँ, हाला कि बच्चों को लगता होगा कि इतना पहचान बताने की ज़रूत क्या है, इतना तो नहीं पुछता देख लिया प्रश्ण का हाल किस तरह के प्रश्ण, कितने लेवल पर जा कर पुछता है ठीके, प्रश्ण बनाने वाले हम नहीं है, हम कर प्रश्ण को हल करने वाले हैं, तो जानकारी इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि कहीं सभी प्रश्ण पुछे, तो भटकाओ महसूस ना हो ठीके चलिए अब यहाँ पर दिया है मैजद कॉलम दिया है मैजद कॉलम में क्या कह रहा है नान कुन टूरी कूद कूद के पारबांध है तब हमारे लिए आता है सुई है नान कुन टूरी कूद कूद के पारबांध है तो सुई है दूसरा कह रहा है रात मा गर तरी पचरी बीच मा मोंगरी मचरी तब यह हमारे लिए आपका जीव हो जाती है ठीक है अब अगला आता है पांच भाई के एक अंगना तो यह हमारे लिए हथेली है यह हमेशा में यह चारो एक्जामपल जब भी मैं जनवुला बताती हूं आपको मैं जरूर और यह आपके कोको के नोट्स में भी है और मेरे दारा लेक्शर में भी इसे इसे इस्पेशली तरीके से बताया गया, ठीक है, next one question, नीमने लिखीत हिंदी वाक्यों का 36 गढ़ी में अनुवात कीजिए, मजदूरों के हित के लिए क्या क्या योजना है, अब मजदूर को 36 हीत बर, बनिहार मन के हीत बर, अब हीत कह रहा है, है ना, हीत बर कह सकता है, या बनिहार मन के हीत के खातिर कह सकता है, मजद बनिहार मन के हीत बर या बनिहार मन के हीत के खातिर कह सकता है, है ना, इसका मतलब होता है हमारे लिए के लिए, क्या क्या योजना है, तो बनिहार म योजना हावे, है ना, यह योजना है, यह काय काय योजना हावे, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना, आगा समय में, तो बनिहार मन के हीत बर काय काय योजना हावे भी कह सकते हैं, यहां यहां पर काय काय योजना हे कभी प्रयोग कर सकते हैं, चावल पक रहा है, अब 36 और हुर या चूरत है या चूरत हावए या चूरत हावए का इस्तिमाल कर सकते हैं कोई भी एक शद्व कर इस्तिमाल करते हैं तो हम कह सकते हैं चवर चूरत है भी कह सकते हैं अब हर लगाना नहीं है तो इसको छोड़ भी सकते हैं तो चावल पक रहा है तो चूर चूरत है है ना या चूर चूरत हावे या हावे या हावे इसमें से किसी एक का इस्तमाल आपको करना है बैठक में काविवरित का मसावदा अनुमोधन के लिए प्रसुद्ध है अब बैठक को 36 गड़ी में गूरी भी कहते हैं पंचो की बैठक कह सकते हैं या हम यहाँ पर बैठक कह सकते हैं या बैठक तो बैठक मा गूरी ना कहकर हम गूरी का प्रियोग यहाँ पर उचित नहीं है पंचो की बैठक को गूरी कहते हैं यहाँ पर इसका प्रियोग नहीं कर सकते हैं तब यहाँ पर बैठक मा तो बैठक को क्या कहते हैं बैठक मा काविवरित के मसाउदद है अनो मदन के लिए प्रस्तूत है कह सकते हैं तक हमारे लिए क्या बने गए है एक धूमें कहिंसरो सुट्च अलिक ना वेठक मठनल करोद लियुक्त प्रस्तूत हे, इसका भी प्रयोग जो है वो किया जा सकता है, ठीके न, अब क्या कह सकते हैं, example, अनोमोदन न केकर हम क्या कहते हैं, समर्थन बर, ठीके, तो क्या कह सकते हैं, बईठक मा कारवाही के आलेक, समर्थन बर प्रस्तूत हे, ठीके न, ये इसका example होगा, अब कहते है इसके भी अच्छे दिन आएंगे क्योंकि सब दिन एक समान नहीं होता अब इसके भी कह रहे हैं तो 36 गड़ी में का कहते हैं एकर भी इसके भी कहते हैं तो क्या बनेगा एकर भी अच्छे दिन आएंगे तो एकर भी अच्छा दिन आही है ना एकर भी अच्छा दिन आही या कह सकते हैं एकर मन के भी इसके भी अच्छे दिन आएंगे तो एकर मन के भी अच्छा दिन आही काबर के सब दिन एक समान नई होए ठीक है तो इसके भी अच्छे दिन आएंगे कहता है तो एकर भी अच्छा दिन आही या बहुँ अचन है तो एकर मन के भी अच्छा दिन आही, काबर के सब दिन एक समान नहीं होए, यह जो आपका अनुवाद है, जो लिखा जाएगा, ठीक है, अब बारिया आती है, 36 गड़ी के साहितिकार से, जेंजरी नामक रचना के, साहितिकार कौन है कहते हैं, तो जेंजरी के रचना कार हैं, गो गोरे लाल चंदेल, है ना, जेंजरी नामक जो रचना है, उसके लेखक कौन है, तो जेंजरी नामक रचना के लेखक जो हैं, वो गोरे लाल चंदेल है, ठीक है, लोक वेभार और कार्यालीन 36 गड़ी के लेखक कौन है, ठीक है, तो बीजहा कारकरम जो राजभाशा आयोग के द्वारा चलाई जा रही है इसी में से राघभाशा आयोग के अंतर गति ही सन 2018 में, 2018 में लोक व्यवार और कार्यkeepers 36 गढ़ी डौक्टर विनय कुमार पार्थक के द्वारा है जो रची गई थी है ना, तो सन 2018 में डॉक्टर विनैकुमार पार्थक के द्वारा लोक व्यवहार और कारेलिन छत्तिसगड़ी नामक एक साहितिक किताब की रशना लिखी गए थी अगला क्वेशन है छत्तिसगड़ी बोली का व्याकरण किसकी रशना है छत्तिसगड़ी बोली का व्याकरण छत्तिसगड़ के पाणीनी मुन्शी हीरा लाल काव्यो पाध्याए पी रचना है ठीक है तो कब लिखा गया था 1885 में ठीक है ना 1885 में खड़ी बोली का प्रेव करके पहली बार व्याकरण किताब लिखी थी मुन्शी हीरा लाल काव्यो पाध्याए ने जिसकी ब्रेस उन्हें उचत्तिसगड़ के पाणीनी के उपाध्य दी गई थी तो चत्तिसगड़ बोली का व्याकरण किसकी रचना है मुन्शी हीरा लाल काव्यो पाध्याए 1885 में लिखा गया जिससे लोचन पर साथ पांडे की मदद से सर जोर्ज अब्राहम ग्रियरसन ने उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया और कलकत्ता के बैप्टिस्ट मिशन प्रेस में छपने के लिए भेज दिया जब वो किताप प्रकाशित होकर आई थी तो पांच वर्स का समय बीट गया था तो लिखा गया 1885 में और प्रकाशित हुई थी 1890 में ठीक है अग्रामर राब्दी 36 गड़ी डायलक्ट के नाम से इंग्लिश वर्जन था 1921 में लोचन प्रसाथ पांडे ने उसको ने तरीके से समवर्धित करके ने कलेवर के साथ में अग्रामर राब्दी 36 गड़ी डायलक्ट आफ इस्टन हिंदी के नाम से हिंदी मैनुवाद किया था अगला कोशन मयारू माटी पत्रीका के समपादक का नाम क्या है सुशिल वर्मा के समपादन में यह पत्रीका प्रकाशित होती है तो कहां से प्रकाशित होती है 36 गड़ के मासिक पत्रीका है राइपूर से ठीक है ना तो यहां मैं आंसर लिख दू ठीक है मयारू माटी 36 की एक मासिक पत्रीका है ठीक है जो कहां से संपादित होती है रायपूर से और किसके संपादन में सुशील वर्मा के संपादन में ठीक है ना तो मयारू माती पत्रीका के संपादक का नाम सुशील वर्मा है जो 36 गड़ी मासिक पत्रीका है रायपूर से इसके संपादन में प् तो अगला कोशन क्या कहता है, अब देखिए, साहित एक खंड से प्रेशन उठाया है, कि 36 गड के प्राचिन प्रेम गाथाओं में से किसी एक का नाम लिखना है, अब प्रेम गाथा क्या है, 36 गड के अंदर किसी चरित पधान व्यक्ति के संपुर जीवन का उलेक, अगर हम देखते हैं तो गाथाओं के माध्यम से एक लोक गाथाकार पिढ़ी दर पिढ़ी इस प गाथा योगो को 36 गड का स्वर्णीम योगो कहा जाता है, इस समय प्रेम प्रधान धार्मिक और तौरानिक गाथा है, जो है वो सुनाई जाती थी, प्रेम प्रधान गाथाओं में हम विश्यस तोर पर क्या जानते हैं, एक जानते हैं आपके अहीमन रानी की गाथा, ठीक ह पंदवानी की गाथा जब मंध्यकाल का समयाय मुगल वंश Hitaka So iba में समय में पहला मुगल आकरवण 1536 में राजा चुन्ति और नवारेंद्र को स्वतम गाथांकाई ना दार्मी मों diyorum देखा जाए, तो समाज और पंत की धारा में कबीर पंत और सतनाम पंत भी प्रभाईत होने लगे, तो प्रश्ने ने क्या पुछा है, छत्तिस गड़ की प्राचिन प्रेम ग्राथाओं में से किसी एक का नाम लिखे, तो आप वहाँ पर लिख सकते हैं, किसी एक में अहिमन र वहाँ लिए तुलसीदास है, पंडित सुन्दरलाल शर्मा, और राजनिति के एक शित्र में जिसे हम गांती के नाम से उपाधी देती हैं, तो इनके नाम से बिलासपूर में एक विश्वध हमुठ मुक्त विश्विध्याले है, तो पंडित सुंदरलाल शर्मा, पंडित स चुंदरलाल शर्मा, जो छत्यसगड़ के राजसाहित्य के एक शित में तुलसी दास की उपाधी दी गई है, उनके नाम से छत्यसगड़ के बिलासपुर में एक मुक्त विश्व विद्याले की स्थापना जो है, वो की गई है, ठीके, अगला कोशन क्या कहता है, खुसराचि चिरह के बिहाओ, कपिलनाथ, मिश्र के दारा रची गई थी, खुसराचिरह के बिहाओ, कहा जाता है कि छत्यसगड़ का यह पहला एक ऐसा शब्द प्रयोग है, जहां छत्यसगड़ के जीव जन्तु, कीड़े मकोड़े, पेर पौधे, पशु पक्षी, सब का छत्यसगड यह शब्द कोश की पर वरण किया गया, कि दुलहा हर्तो दुलही पाईस, दुलहा हर्तो, दुलही पाईस, बामहन पाईस ठक्का, सबे बराती बरा सुहारी, सम्धी धक्कं धक्का, नाओ बंजनिया, दुन्नो जगरते हैं, नेंग चुका दे पक्का, हाथ में एको यह संधी हका बक्का, तो कहते हैं कि खुसरा, छट्टिस गड़ में क्या है? आउल जो होते हैं ना उन्लू, तो बड़ा वाला है ना तो घुखुवा कहते हैं, और छट्टे वाला होते हैं ना उसको कहते हैं खुसरा, तो उसकी शादी है खुसरा चीरई के बिहाओ, उसकी शादी है, उसका नियोता जंगल के, जितने भी जीवजनतु है, कीडे मकोडे, पशुपक्षी है, विक्ष हैं, लताएं हैं, फूल पौदें हैं, सभी को नियोता दिया गया है, खुसरा चीरई के बिहाओ का, तो एक प्रकार का यह जाता है। ठीक है। और यह रशना किस ने की थी। कपिलनात मिश्र के द्वारा रची गई थी। ठीक है। तो अगला कोशन क्या कहता है। अगला कोशन कहता है हमारे लिए। हम सब ओस चाटे ले प्यास नई बुझावे। हिंदी रुपांतरन दिखे। अब यह हमारा ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती इसका 36 गड़ी से किस में अनुमात करना था हिंदी में तो ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती अब इसी का दूसरा पक्ष दे दिया है हम सभी आदमी आए थे 36 गड़ी में अनुमात करें हम सभी आदमी कह रहा है तो क्या बनेगा हम सभो आदमी आए रहें क्या बनेगा हम सभो आदमी हम सभो आदमी अब यहाँ पर सभो आदमी जम्मो आदमी भी कह सकते हैं हम सभो आदमी हम सभो आदमी आए रहें ठीके ना हम जमो आदमी आए रहें इसका नुवाद 36 गड़ी में हम सभी आदमी आए थे 36 गड़ी में इसका नुवाद होगा अगला कोशन 36 गड़ी भाषा के विकास में समाचर पत्र पत्रिकाओं की क्या भूमी का थी ठीक है ना? अब देखने वाली बात है कितने नंबर का आपको दो नंबर का ठीके ना तो क्या लिखेंगे चतिस गड़ में राजमन गाव में प्रजा मित्र का पंजियन होने के बाद 19 वी शताबदी में चतिस गड़ में सबसे पहली पत्रिका बिलासपूर के पेनरा से आपकी प्रकाशित हुई नाम था चतिस गड मित्र, जिसे 36 गड़ का प्रथम समाचार पत्र पत्रिका के नाम जो है वो दिया गया है इसके मां धीरे-धीरे 36 गड़ अंचल के अंदर भी 36 गड़ ही भाशा में समाचार पत्रिकाओं का प्रभाव देखने को मिलता है कुछ समाचार पत्रिकाएं ऐसी थी जो 36 गर के हर एक अंचल से प्रकाशित होती थी जैसे कि रायगर दर्पन हैं जो रायगर से प्रकाशित होती थी भिलाई से बिलासपूर से कोरवा से आपके करहोरा से यहां तक कि रायपूर से समाचार पत्रिकाओं के शुरुआ थी इस स समाचार पत्र पत्रिका ना केवर स्वतंतरता योगदान की सहायक हुई बलकि 36 गड़ी बाल बोली भाषा को आगे विकास में बढ़ाने के लिए सबसे बड़ी साहितने अपनी स्थान बनाती है वर्तमाइन समय में 36 गड़ से निकलने वाली हिंदी के समचार पत्रिकाओं में भी 36 गड़ का एक अंक है जैसे कि हरी भूमी में चौपाल आती है देश बंधु में मड़ई पत्रिका आती है पत्रिका में पहट पत्रिका आती है इसी प्रकार हमारी लोकाक्षत पत्रिका हो सं वो तक अपनी पहचान बनाता है, जिसे उसके विकास में सहायक होती है, कुछ ऐसे पत्रिकाएं हैं, जो छत्रिजगर सेवक है, छत्रिजगर में अग्रदूत है, वो संध्यकानिन पत्रिकाएं हैं, जो छत्रिजगर ही भाषा में निकाली जाती है, और इस वज़े से छत्रि इतेल में बता रही हूं, बस शॉर्ट एंड सुट तरीके से आपको दो नंबर के लायक इसको मेंशन करना होगा, ठीक है? अगला कुशन आता है हमारा, राज काज की भाशा और चत्तिसगर ही भाशा विशय पर संक्षित प्रकाश डालिये दो नंबर का है, ठीक है? हम राज भाशा देवनागरी लिपी में लिखी जाती है, हालां की 28 नवंबर को हम राज भाशा आयोग की स्थापना होने की वड़े से इस दिन को राज भाशा दिवस के तोर पर मनाते हैं, परन्तो आज भी 36 गड़क अंतरत हम प्रशासनिक कारियों के लिए राज काज की भाशा के तोर पर हिंदी भाशा का प्रयोग जो है वो करते हैं, 36 गड़ी भाशा को बनने के लिए जितने भी खुबी एक भाशा को अपना इस्थान दिलाने के लिए प्राप्त होनी चाहिए, लेकिन ये कमी की आठवी अनुसूची में अब तक लिखित रुप में शामिल ना होने की वज़ा से, 36 गड़ी के अंदर आज भी प्रशासनी कारियों के लिए हिंदी भाशा के प्रयोग जो है वो किये जाते हैं, तो राजकाज की भाशा और 36 गड़ी भाशा में हम कह सकते हैं, कि राजकाज की भाशा याने प्रशासनी कारियों के संपादन की भाशा और चंतिसगड़ी भार्षा कह रहे हैं तो लोक वेवहार में प्रयोग होने वाली संपर्क के तौर पर दूसरे राज roommate से और अपने राज्य के लोगों से संपर्क करने के लिए प्रयोग होने वाली भार्षा इस अंचल के अंदर प्रयोग होने की वज़ा से से 36 गढ़ी भाशा के नाम से प्रयोग किया जाता है ठीक है और इस तरह 50 नमबर के 36 गढ़ी के प्रशन पत्र अब यहाँ पर हमारे लिए कंपीट होते हैं तो कहने का मतलब यह है कि 36 गढ़ लोग सेवा आयोग के द्वारा प्रथम प्रशन पत्र भाशा जिसके अंतरगत प् इसी प्रकार की कोई कमी यहाँ पर आपको महसूस नहीं होई होगी हालनके अभी परिक्षा का समय है मेरे मुख्य परिक्षा देने वाले जो विद्यार्थी है वो अभी परिक्षा में अपने सनलग में होंगे लेकिन उम्मीद करती हूँ जैसे ही उनके परिक्षा समाप्त होगी इस पत्र-पत्र के विशलेशन को बहुत बारी की से देखेगा और अपने पत्र पत्र के उत्तर का आकलन स्वयम कीजिएगा समय समय पर हमेशा हमारी संस्था आपके लिए कोई अनुगाय पत्र-पत्र-पत्र-पत्र-पत्र प्रथम की विशलेशन में हिंदी 1600 बढ़ ही आपकी समख्ष लेकर परश्तुत हुई थी आने वाले समय में कुछ और नई चीजों के साथ में आपसे बुनह प्राबल जुड़ूंगी और तब तक मेरे साथ बने रहने के लिए मेरे सभी बच्चे को धेर सारे शबकामना है, धेर सारा प्यार, thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा, जो भी बच्चा CGPACE मेंस की एक्जाम दे रहा है, मैं भगवान से प्रार्फना करती हूँ, कि अपने परिक्षर में सफल हो, और जिस पद की तैयारी के लिए वो अपनी मेहनत कर रहे थे, भगवान करे, वो पद उन्हें भी शिस्तों पर प्राप्त हो, तो इन्हें सुबकामनाओं के साथ लेती हूँ विदा, thank you so much, God bless you, love you to all my बच्चा,